तो welcome दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे Technical Pharma यूट्यूब चैनल में। तो आज हम देखने वाले हैं कि TRIPROLIDINE का सिंथेसिस, मैकेनिज्म एक्शन और क्लिनिकल यूजेस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। TRIPROLIDINE ये जो ड्रग है ये एच वन, इसका सबसे पहले हम स्ट्रक्चर देखेंगे। ये जो ड्रग है ये amino mono amino propyl analogous है और इसमें जो अनसेचुरेटेड एनालॉगस है उसमें ऐसा ये क्लास है TRIPROLIDINE. तो यहाँ फाइव मेंबर रिंग है, ये बेंजीन रिंग है और ये ये आपको यहाँ पायरोलिडिन पायरो पायरोलिडिन है, पायरोलिडिन ये रिंग है, सॉरी पायरोलिडिन ये रिंग है, पायरिडिन रिंग है। तो हम इसका स्ट्रक्चर तो हमने देख लिया और हमने इसका जनरल भी देख लिया कि ये कौन से क्लास में आता है। एच वन एंटागोनिस्ट है और मोनो अमाइनो प्रोपिल एनालॉगस में अनसेचुरेटेड में ये आता है। अनसेचुरेटेड मतलब ये डबल बॉन्ड है इसलिए अनसेचुरेटेड में आता है। तो हम इसका सिंथेसिस देखेंगे। तो सिंथेसिस में सबसे पहले पैरामिथिल एसिटोफिनोन है। पैरा मतलब ये पोजीशन, ये मेटा पोजीशन, ये ऑर्थो पोजीशन। तो हमें पैरामिथिल एसिटोफिनोन, पैरा पोजीशन पे सी एच थ्री है, मिथिल एसिटोफिनोन मतलब ये एसिटो ग्रुप है और ये phenyl, para methyl amino acetophenone. उसके साथ हमें पैरा फॉर्मल्डिहाइड ऐड करना है, उसके साथ हमें पायरोलिडिन भी लेना है। ये तीनों हमें एक साथ लेना है और हमें ये ये मॉइटी मिल जाती है। तो यहाँ क्या होता है कि ये एच यहाँ चला जाता है और यहाँ का एच टू, यहाँ का एच बाहर निकल जाता है और यहाँ का एच और यहाँ अटैच हो जाता है। तो यहाँ C H three O H ऐसा निकल तैयार होके बाहर निकल जाता है। तो इसके साथ हमें ये जो कंपाउंड तैयार हुआ है इसके साथ हमें लिथियम और टू ब्रोमोपायरिसिन ऐड करना है। और यहाँ क्या होता है कि ये जो बी आर है तो बी आर और एच सी एल बाहर निकल जाता है और ये मॉइटी तैयार हो जाती है। और एच सी एल के साथ हमें इसे रिएक्ट करना पड़ता है। एच सी एल के साथ रिएक्ट करने के बाद हमें सिस ट्रांस TRIPROLIDINE यह हमें मिल जाता है, सिस ट्रांस TRIPROLIDINE. और हमें सिस ट्रांस नहीं चाहिए, हमें सिर्फ TRIPROLIDINE TRIPROLIDINE चाहिए। तो हमें सेपरेशन बाय आयन एक्सचेंजर के आयन एक्सचेंजर करना पड़ेगा और हमें सेपरेशन करना पड़ेगा। तो हम separation separation by ion exchanger करते हैं और हमें TRIPROLIDINE मिल जाता है। तो ये रहा सिंपल Synthesis of TRIPROLIDINE. तो चलिए फिर से लेते हैं। पैरामिथिल पैरामिथिल एसिटोफिनोन के साथ पैरा फॉर्मल्डिहाइड और पायरोलिडिन लेना है और ये मॉइटी तैयार हो जाती है। और इसके साथ टू ब्रोमोपायरिसिन ऐड करना है और ये मॉइटी तैयार हो जाती है, कंपाउंड तैयार हो जाता है। इसके साथ हमें एच सी एल ऐड करना है। एच सी एल ऐड करने के बाद ये सिस और ट्रांस TRIPROLIDINE हो जाता है। यहाँ का जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, यहाँ का स्ट्रक्चर चेंज होता है, ओ एच बाहर निकल जाता है, एच सी एल एस एल ऐड होने के बाद तो हमें सीस एंड ट्रांस TRIPROLIDINE मिल जाता है। और हमें सेपरेशन बाय आयन एक्सचेंजर करते हैं, उसकी वजह से हमें सीस और ट्रांस नहीं मिलते और हमें सिर्फ TRIPROLIDINE मिलते हैं। तो ये हुआ TRIPROLIDINE का सिंथेसिस। तो अब हम देखेंगे कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है इसकी। Mechanism of action of triprolidine, it is an inhibitor of histamine H one receptor. तो एच वन रिसेप्टर है, एच वन हिस्टामाइन के जो एच वन रिसेप्टर है इसे इनहिबिट करते हैं। मतलब कोई भी ड्रग अटैच हुआ है हिस्टामाइन को तो ये ड्रग वहाँ जाकर उसे इनहिबिट कर देती है। और block the action of endogenous histamine, जो सेल के अंदर जो एंडो एंडो मतलब जो एंडोजिनस हिस्टामाइन होते हैं उसे भी ये उसकी जो एक्शन होती है उसे ब्लॉक कर देते हैं। और which subsequently leads to temporary relief, मतलब ये टेम्पररी रिलीफ करते हैं हमें किससे, negative symptom brought by the histamine. Histamine से हिस्टामाइन रिलीज ज़्यादा होने की वजह से हमें जो सिम्टम मिलते हैं वो निगेटिव सिम्टम मिलते हैं, उसे हमें ये टेम्पररी रिलीफ करते हैं। ये क्या करते हैं कि एच वन, आपको ये ध्यान में रखना है कि ये सिर्फ एच वन रिसेप्टर को ब्लॉक करते हैं और इनहिबिट करते हैं। तो ये हुआ mechanism of action of triprolidine. और इसके बाद क्लिनिकल यूजेस। तो क्लिनिकल यूजेस में क्या है, it is a more potent of antihistaminic, more potent है एंटीहिस्टामिनिक का, and it is action last for up to twelve hour. ये ड्रग लेने के बाद आपको ट्वेल्व our तक ये एक्शन दिखाता है। तो ये हुआ इसका क्लिनिकल यूजेस। अब हम इसके डोसेज देखेंगे कि कौन कौन से डोसेज है। तो फाइव से seven point five M G आप पर डे इसे ले सकते हैं। और ये triprolidine triprolidine hydrochloride tablet है और triprolidine hydrochloride tablet I P के भी हिसाब से भी है और बी पी के हिसाब से भी हमें अवेलेबल मिलती है। तो ये हुआ क्लिनिकल यूजेस। तो आशा करता हूँ कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया होगा, नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक करें, शेयर करें और जो घंटे वाला बटन है उसे दबाना मत भूलिए। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।